एक सो पांच साल पहले अमेरिका में हाथी को दी गई थी फांसी वजा जानकर रह जाएंगे दंग वीडियो देखने से पहले एक लाइक जरूर करें दुनिया में कई अजीबो गरीब कानून हैं वहीं कई देशों के इतिहास में दोशियों को ऐसी सजा भी दी गई है जिसे सुनकर आपकी रूह काम जाएगी लेकिन कि आपने कभी किसी जानवर को फांसी पर लटकाने की सजा सुनी है या बात है 13 सितंबर 1916 की जब अमेरिका क से टेनेसी राज में फेमस शो नाम से एक सरकस चलता था जिसे चारली नाम का वैक्त चलाता था उस सरकस में एक मैरी नाम की की हथिनी थी इस हथनी का वरज़न 5 तन था एक दिन मैरी के महावत ने किसी कारण सरकस छोड़ दिया जिसके बाद आनन फानन में उसकी जगा पर दूसरे महावत का इंतिजाम किया गया जो नया महावत आया था उसको मैरी हाथी के बारे में जादा कुछ मालूम नहीं था इसलिए मैरी को कंट्रोल करने में महावत को बहुत दिक्कत आ रही थी इसी दौरान एक दिन सरकस के प्रमोशन के लिए सहर में परेड कायोजन किया इस दौरान रास्ते में मेरी को कुछ खाने की चीज़ दिखी जिसके लिए वह तेजी से आगे बढ़ने लगी नये महावत ने मेरी को ऐसा करते देख रोकनी की बहुत कोशिश की लेकिन वह नहीं रुकी इस दौरान महावत ने उसके कान के पीछे भाला मारा जिससे हाथी गुसे में तिल मिला उठी और गुसे में उसे नीचे पटक दिया और उसके उपर अपना भारी भरकम पैर रख दिया जिसे महावत की मौत हो गई अगले दिन के अकपारों में इस घटना को चापा गया जिसके बाद घटना पूरे शहर में आग की धुएं की तरह फैल गई इस खबर को पढ़ कर शहर के लोग सरकस के मालिक चारली स्पार्क से हाथी की मौत की सजा देने की मांग करने लगे साथ ही उन्होंने धमकी भी दी कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो शहर में फिर कभी सरकस नहीं होने देंगे कई लोगोंने कई तरह से हाथी को मारने की बात लालिया इसके लिए उन्होंने सौ टन का वजन उठाने वाले क्रेन को मंगवाया और 13 सितंबर 1916 को क्रेन की मदद से हाथी को हजारों लोगों के बीच फासी पर लटका दिया गया दोस्तों आपका क्या कहना इस घटना के बारे में हमें कॉमेंट में ज़रू बताएं और वी